हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग Jharkhand High Court के नई वैकेंसीज के ऊपर बात करने जा रहे हैं। Assistant Clerk का इस पोस्ट के बारे में बात करेंगे, पे लेवल क्या है, कब से कब तक फॉर्म अप्लाई होगा, फी क्या है और इस पोस्ट के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेंगे। चैनल पर आप नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। इस नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो Jharkhand High Court के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आकर इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। Recruitment सेक्शन में आने, यहाँ Recruitment के ऊपर क्लिक करने तो ये Advertisement हमें यहाँ पर मिल जाता है। Advertisement other details, recruitment of the post Assistant Clerk Civil Court of the State of Jharkhand, विज्ञापन नंबर आपको मिसलेनियस 5 दे रखा। अब ये रहा आपका Advertisement, तो यहाँ पर इस Advertisement को आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं इस Advertisement के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर। Assistant Clerk का सिविल कोर्ट में वैकेंसीज है और यहाँ पर टोटल वैकेंसीज 410 है। अनरिजर्व के लिए 130 है और दिव्यांगजन के लिए 13 सीट रिजर्व रखे गए और एक सीट स्पोर्ट कोटा के, आ, में रिजर्व रखे गए। यहाँ पर फॉर्म जो एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं, फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो रहा है, रजिस्ट्रेशन 10 अप्रैल को स्टार्ट होंगे और ये फॉर्म अप्लाई रजिस्ट्रेशन जो चलेंगे 9 मई 2024 तक फॉर्म अप्लाई चलेंगे। लेवल 4 का पोस्ट है, लेवल सेवन्थ पीआरसी 25,500 से लेकर 81,100 ग्रॉस पेमेंट बनेंगे। और ग्रेजुएशन आपने कर रखा है किसी भी सब्जेक्ट से या इसके इक्विवेलेंट आपने कर रखा है डिग्री फॉर रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन से आपने कर रखा है, तो इस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल रहेंगे। बस साथ में आपको चाहिए कंप्यूटर के ऑपरेशन का एसेस, यहाँ पर नॉलेज आपका होना चाहिए, कंप्यूटर आपके पास सर्टिफिकेट भी होनी चाहिए, नॉलेज एसेंशियल है। तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है कि आपके पास कंप्यूटर नॉलेज ऑपरेशन का आपके पास डीसीए या जो भी सर्टिफिकेट है आप इस पोस्ट के लिए, जिससे आपको ये पता चले कि हाँ आप कंप्यूटर के चल ऑपरेशन के चलाने के जानकार हैं, तब आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। एलिजिबल क्राइटेरिया जो minimum, uh, candidate must have required minimum qualification before the last date of submission of online, तो ये क्राइटेरिया इंपॉर्टेंट है, ये क्राइटेरिया आपको मीट करना होगा, पूरा होते हैं तो आप इस पोस्ट के लिए Assistant Clerk Civil Court of the State of Jharkhand के लिए आप एलिजिबल रहेंगे। फिर इसके बाद candidate, uh, must be, uh, computer knowledge, आपका एप्लीकेशन का नॉलेज होनी चाहिए। इसके लेकर आपको certificate sound knowledge of typing computer, तो टाइपिंग, uh, आपको भी आना चाहिए, 20 वर्ड पर मिनट का एक आपके टाइपिंग होनी चाहिए। फिर इसके बाद the candidate should, uh, proceed sound of health, good health, तो ये बेसिक जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर मिनिमम एज 21 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम एज 35 वर्ष होनी चाहिए अनरिजर्व के लिए। ईडब्ल्यूएस और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 35 वर्ष, मिनिमम 21 वर्ष और 37 वर्ष आपको बी सी वन और बी सी टू के लिए, 38 वर्ष फीमेल कैंडिडेट अनरिजर्व के लिए, EWS female B C one B C two thirty eight year रहेंगे फीमेल के लिए, 40 ईयर रहेंगे एस सी एस टी और मेल एंड फीमेल दोनों के लिए रहेंगे 40 वर्ष यहाँ पर एज क्राइटेरिया। अब एज जो काउंट किया जाएगा 1 जनवरी 2024 से एज काउंट यहाँ पर किए जाएंगे। रिलैक्सेशन 5 साल एक सर्विसमैन, आ, जो दिव्यांगजन है उनके लिए दस साल है, एक सर्विसमैन के लिए पाँच साल यहाँ पर रिलैक्सेशन दिए जाएँगे। फिर इसके बाद मेरिट लिस्ट प्रिपेयर किए जाएँगे, बेसिक ऑफ मार्क्स जो भी आप रिटन एग्जाम में और इंटरव्यू में लेकर आते हो उसके अकॉर्डिंग। और यहाँ पर फिर फैसिलिटीज ऑफ डिसेबल कैंडिडेट के लिए जानकारी दी गई है। फिर यहाँ पर आपको एक बार आप पढ़ लेना चाहिए आपको इस application for at least scan photograph signature, जो बेसिक फॉर्म अप्लाई करते समय जो जानकारी आपको चाहिए फॉर्म अप्लाई करते समय सारे डॉक्यूमेंट के original provisional original certificate, graduation का इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट आपको रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी का, ये सारी चीज़ें लिखे हुए हैं जो आपको एक बार पढ़ लेनी चाहिए। फिर फोटो का साइज़ क्या होनी चाहिए, एप्लीकेशन का सिग्नेचर का साइज़ क्या होना चाहिए, इसकी बेसिक जानकारी दे दी गई है। हाँ, एप्लीकेशन फ़ी, एग्जामिनेशन फ़ी जो है 500 एग्जामिनेशन फ़ी है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, B C one, B C two category के लिए 125 फ़ी है। एस सी, एस टी और दिव्यांगजन के लिए एग्जामिनेशन फ़ी रहेंगे 125 यहाँ पर फ़ी रखे गए और 500 फ़ी है मेल और फीमेल दोनों के लिए। आप इस कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पर ये 500 फ़ी पे करने होंगे। फिर इसके बाद आपको पेमेंट ऑप्शन के डेबिट कार्ड, यूपीआई के जो बेसिक फॉर्म बेसिक का जानकारी यहाँ पर दिए दी है। फिर यहाँ पर ये रहा आपका बेसिक डिटेल स्ट्रक जो आपको फॉर्म भरते समय आपको एक बार देख लेनी चाहिए, ठीक है। तो ये Advertisement आपको ऑफिशियल Website के ऊपर, झारखंड एसएससी Jharkhand High Court के ऑफिशियल Website के ऊपर ये Advertisement मिल जाएँगे। आप एक बार पढ़ लो, आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो ये रहा recruitment civil court assistant clerk का है पोस्ट है जो आप यहाँ पर एक बार देख लें। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।